Hello and welcome back to my YouTube channel. तो आज हम लोग आ गए हैं मिस्टर ब्रेडकिल cafe पर और यहाँ पर आपको बहुत सारे offers मिलने वाले हैं। और आवाज़ पता नहीं वीडियो में क्यों नहीं आई थी, तो मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, तो काम चला लेना। और हाँ, यहाँ पर संडे को आपको बहुत सारे ऑफर मिलने वाले हैं, तो आपको दिखाता हूँ मैं। तो अब मैं आ गया हूँ cafe के अंदर। एक बार मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर रेयर कैमरे से मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर ऐसे आपको पता नहीं लगेगा। तो ये है यहाँ पे अंदर का लुक। अगर आप यहाँ पर आते हो तो आपको ये लुक मिलने वाला है। सिटिंग के लिए बहुत अच्छी है यहाँ पर व्यवस्था पूरी पूरी। भैया एक बार अपना नाम बता दीजिए।
मेरा नाम है मिस्टर कनव बागला और मैं मिस्टर ब्रेडगिल से।
तो भैया आपने क्या कुछ ऑफर चल रहा है, मतलब क्या स्पेशल क्या है अपने cafe के अंदर, आप बताइए।
अपने भी पिज़्ज़ा सबसे ज़्यादा स्पेशल है जो कि मोस्ट सेलिंग आइटम्स में आता है अपने। और वेडनेसडे को इसका बाय वन गेट वन का ऑफर भी होता है, जिसपे आपको मीडियम और लार्ज पिज़्ज़ा के साथ एक पे एक फ्री मिलेगा।
अच्छा, और यार मैंने बाकी कैफ़ेज़ वगैरह में ना इतने offers नहीं देखे यार, आपने तो 3-4 बता दिए, तो एक बार व्यूअर्स को बता देते क्या क्या ऑफर मिलने वाले हैं।
हाँ बिल्कुल, एक तो वेडनेसडे वाला मैंने आपको अभी बताया जो बाय वन गेट वन है। उसके अलावा अपने सैटरडे संडे का ऑफर चेंज होता रहता है। जैसे कि इस सैटरडे संडे का आपको ऑफर है 350 में 5 regular pizza different different flavour के।
5 पिज़्ज़ा, क्या भैया मजाक कर रहे हो क्या?
नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, कल आइए आपको ज़रूर मिलेंगे 350 में 5 रेगुलर पिज़्ज़ा डिफरेंट फ्लेवर के।
मतलब जैसे अगर हर वीकेंड पे जैसे कोई ना कोई चेंज आप कह रहे हो, सरप्राइज बोल सकते हैं आप, एक तरह सरप्राइज दे रहे हो।
बिल्कुल हाँ बिल्कुल, इसका आपको पता लगेगा थर्सडे को। एवरी थर्सडे को आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पे इसको फॉलो कर लीजिए, पेज को मिस्टर ब्रेडगिल नाम से पेज है, उस पर आपको हर थर्सडे को अपडेट मिल जाएगा जो सैटरडे संडे को ऑफर होने वाला है।
और आप तीसरा जो ऑफर बता रहे थे वो नान वाला कौन सा था?
हाँ वो एवरीडे ऑफर है आपके लिए स्पेशल, जिसमें आपको मैं आपको बताऊं अमृतसरी कुलचा अपनों ने न्यूली स्टार्ट किया है, जो आइटम ऐड की है अपनों ने मेन्यू में। उसके बारे में आपको बताऊं कि अपने पास 60 रुपीज़ में एक Amritsari kulcha large size plus chole plus raita और इमली की चटनी और प्याज, जिसमें आपको बिल्कुल मील मिलेगी आपको 60 रुपीज़ में एक पर्सन के लिए सफिशिएंट मील है।
तो इस ऑफर को ट्राई करने के लिए हमें कहाँ आना पड़ेगा हनुमानगढ़ में?
इसको सर टाउन में अपने dinaar cinema रोड पे मिस्टर ब्रेडगिल नाम से cafe है। अगर आप गूगल मैप पे सर्च करोगे आपको मिस्टर ब्रेडगिल सर्च करना है और आपको लोकेशन आ जाएगी।
एक बार अपने पार्टी हॉल देख लेते हैं यहाँ पे।
हाँ बिल्कुल आइए, पार्टी हॉल दिखा देते हैं आपको।
ये अपना छोटा सा पार्टी हॉल है, 15 to 20 persons की गैदरिंग हो जाती है इजीली। ये एक्चुअली आज मॉर्निंग में एक पार्टी थी तो उन्होंने छोटी मोटी डेकोरेशन करवाई थी, बस वही की हुई है। जो आप
डेकोरेशन करवा के देते हो या खुद करवानी होती है?
जो पर्सनल की डिमांड होती है कस्टमर की वैसे हम कर देते हैं।
और आपने तो यार रिंग लाइट वगैरह सब दे रखा है, ये क्या स्पेशल ऑफर दे रहे हो क्या आप?
रिंग लाइट मतलब कस्टमर्स के लिए है, वो यूज़ कर सकते हैं इस रिंग लाइट को। बाकी डेकोरेशन वगैरह के लिए हमारे पास लाइटिंग है, पर्सनल डीजे है, एसी लगा हुआ है, बिल्कुल कूल वेदर मिलेगा, कोई उसमें नहीं होगा।
तो अब चलते हैं इनके शेफ़ के पास जो कि अपने को कुलचे और जो चाप वगैरह है वो बना के देने वाले हैं। तो चलते हैं सीधा वहीं पर। तो ये है यहाँ के शेफ़। तो भैया एक बार बताइए आप क्या बना रहे हो?
मैं बना रहा हूँ तंदूरी चाप।
भैया इसकी मतलब तैयारी कैसे करते हो? ये मतलब कितने टाइम पहले रखा हुआ है?
ये कम से कम 1-1.5 घंटा पहले रखना पड़ता है, मसाला लगाए।
1-1.5 घंटा पहले।
हाँ जी,
अच्छा, तो मतलब इसको तैयारी कैसे करोगे आप करके दिखाना। और हमने बनवाई है तीन चीज़ें, पनीर टिक्का, मसाला चाप और एक है इनकी स्पेशल नान। तो चलिए देखते हैं तीनों की मेकिंग।
ये मसाला चाप है,
जैसे फुल प्लेट होती है उसमें कितने पीस रहते हैं भैया?
ये 5 पीस रहेंगे और इसकी कटिंग हो जाएगी।
अच्छा, फुल प्लेट के अंदर मतलब।
फुल प्लेट के अंदर 5 पीस रहेंगे बड़े वाले।
अच्छा, और क्या बना रहे हो भैया?
ये है पनीर टिक्का।
इसमें सारे मसाले वगैरह मिक्स होते हैं पहले से?
हाँ जी, मसाले सब पहले से ही कर देते हैं इसमें।
मतलब 1-2 घंटे पहले रखना पड़ता है।
हाँ जी, 2 घंटे 1.5 घंटे पहले।
तो अब अपने देखते हैं मसाला चाप की जो मेकिंग है और जो अपने पनीर टिक्का रेडी होगा वो यहाँ रेडी होगा तंदूर के अंदर। तो तंदूर में जाने के बाद इसको कम से कम लगते हैं 5 से 10 मिनट और ये आपको वेट करना ही पड़ेगा क्योंकि तंदूर में जाने के बाद अच्छा टेस्ट तभी आता है जब इसको अच्छे से पकाया जाए। और जैसे ही इसको बाहर निकालेंगे तो देखो बाहर निकालते वक्त इसका कलर देख सकते हो आप कितना मस्त हो चुका है।
और एक बार मैं आपको इन तीनों की मेकिंग दिखा देता हूँ जल्दी से, ताकि आपको ज़्यादा टाइम ना लगे, वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। और जो जो हमने ऑर्डर किया है वो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ये पनीर टिक्का है और एक हमने मसाला चाप का ऑर्डर दिया था, तो मैंने वो मतलब चेंज करवा दिया था ताकि दोनों मसाले मसाले वाली चीज़ें ना हो जाएं। तो मैंने एक चेंज के लिए मलाई चाप का ऑर्डर दे दिया था बाद में, तो मलाई चाप रेडी होगी वो इसके बाद होगी। और एक बार इसके बारे में बताता हूँ मैं। जैसे ये देख सकते हो कटिंग करके इसके पीस दिए जाएंगे और दो बंदों के लिए ये एक फुल प्लेट इनफ होती है, क्योंकि मैंने ट्राई किया था ना तो बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी हो जाती है एक बंदे के हिसाब से। तो आप हाफ प्लेट भी ऑर्डर करोगे ना एक बंदे के लिए तो इनफ होगा वो। और देख सकते हो अच्छे तरह मिलाएंगे और इसको स्टोव पे भी थोड़ा पकाते हैं। तो प्रोसेस थोड़ा लंबा था इसलिए मैंने नहीं दिखाया है। तो मसाले वगैरह मिला के इसको स्टोव पे रखा था थोड़ी देर के लिए, तो वो मैं नहीं दिखाऊंगा आपको। तो इसकी सीधे प्लेटिंग दिखाऊंगा आपको कैसे की जाएगी प्लेटिंग। तो इसको टाइम तो देखो बनने में 10 से 15 मिनट लग जाते हैं। अगर आप cafe में जाते हो ना तो वेट आपको करना पड़ेगा, और एसी में क्या ही दिक्कत है आपको वेट करने में। तो प्लेटिंग देख सकते हो प्रॉपर तरीके से हो चुकी है, दोनों चटनी आ चुकी हैं, एक ये मेयोनेज़ और कैबेज और कॉर्न थी, बहुत ही टेस्टी था ये कॉम्बिनेशन भाई, मज़ा ही आ गया था। और इसके साथ आपको सैलेड वगैरह सब दिया जाएगा। और अभी ये लास्ट में सैलेड भी डालेंगे। और ये नॉर्मल प्याज नहीं थी, मतलब सिरके वाली प्याज टाइप लग रही थी, जैसे अपने किसी होटल वगैरह में खाना खाने जाते हैं तब देते हैं। तो देख सकते हो मस्त एकदम। तो अब चलते हैं अपने मलाई चाप की तरफ, क्योंकि दोनों मसाले वाली चीज़ें हो रही थी इसलिए मैंने ऑर्डर चेंज कर दिया था बीच में। तो इसकी मेकिंग मतलब सेम सेम सी रहती है, तंदूर से निकाल के पहले कटिंग होगी, फिर इसके अंदर मसाले, मलाई और बटर वगैरह डाल के इसकी अच्छी तरीके से मेकिंग होगी। ये देख लो, ये मलाई के अंदर इसको घेर दिया है और अब इसकी मेकिंग होगी पूरी तरीके से। और 2-4 मिनट के लिए गैस स्टोव पे रखा जाएगा ताकि एकदम गर्म और बढ़िया टेस्ट रहे इसका। और उसके बाद में इसकी होती है प्लेटिंग, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ, आप आगे देख ही सकते हो वीडियो के अंदर। अब हो रही है अपने मलाई चाप की प्लेटिंग। तो इसके अंदर पहले लाल अपनी चटनी आ जाती है, फिर आएगी इसके अंदर ग्रीन चटनी, और इसके बाद में जो इनकी मतलब स्पेशल मिक्सअप पनीर इन्होंने बढ़िया सा बनाया था वो डालेंगे ये, जो कि इन्होंने कैबेज, मेयोनीज और कॉर्न मिला के मतलब बनाया था, और जो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा था। मैं तो ये सोच रहा था कि ये एक्स्ट्रा ही डलवा लूँ। ये आ गई सिरके वाली प्याज, और इसके बाद में आएगा अपना रेडी किया हुआ मलाई चाप, जो कि स्टोव से ला रहे हैं, जो मैंने आपको नहीं दिखाया क्योंकि थोड़ा लंबा प्रोसेस था। तो ये आ गया है अपना मलाई चाप, और ये गर्मा गर्म भाई साहब, बट मेरी प्लेट तक आते आते ये ठंडा हो जाएगा, नॉर्मल सी बात है, तो मुझे तो ठंडा ही खाना पड़ेगा, बट आप जब जाओगे ना तो गरम गरम ही मिलेगा। और ये आ गए हैं अपने अमृतसरी नान की तैयारी देखने, और यहाँ पर पहले ये मसाला तैयार करते हैं, तो अच्छे से ये मसाला तैयार किया जाएगा, फिर ये बाद में अपना आटा गूंदते हैं, और आटे में मतलब जो जो मिक्स करना होता है पहले ही कर लेते हैं,
ये है मिक्स कुलचा अमृतसरी।
पहले से मिक्स करके रखते हैं मतलब।
हाँ जी,
तो साइज तो इसका इस हिसाब से काफ़ी बड़ा हो जाएगा जिस हिसाब से आपने वो गोला बनाया है।
साइज बड़ा है,
दो के बराबर एक मतलब है।
हाँ, छोटे नान के दो बराबर है, इसीलिए इसको अमृतसरी कुलचे छोले कहते हैं।
तभी मतलब प्लेट में एक दिया हुआ है, एक से पेट भर जाएगा।
एक से ही।
और यार लिटरली मैं आपको बताऊं ना, इसका साइज़ बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, आपको पता नहीं दिखेगा या मतलब नहीं समझ आएगा। तो इसकी थिकनेस जो थी ना मतलब काफ़ी ज़्यादा थी, और साइज़ तो आप देख ही रहे हो, मतलब दो हाथ के बराबर है। तो दो नान बड़े बड़े जो होते हैं वो इसके अंदर आ जाएंगे। तो इन्होंने एक स्पेशल बना के एक ही कर दिया है। तो इसके बाद में देख लो ऊपर से और पनीर आ रहा है, और ये मेथी थी। तो अब चलते हैं तंदूर की तरफ। ये तो रेडी हो गया था, इसको लगाएंगे तंदूर के अंदर और ये रहेगा मतलब 2 से 3 मिनट या 5 मिनट तक, और उसके बाद निकाला जाएगा। ये देखिए अब निकाला जा रहा है इसको तंदूर के अंदर से। और भाई देखने में ना ये ऐसा लग रहा है तंदूर में से पिज़्ज़ा निकाला जा रहा है यार, इतना बड़ा साइज़ था ना इसका। पिज़्ज़ा की तरह नान तैयार हो गया है।
ये पंजाबी पिज़्ज़ा है।
जैसे कि हम लोग बात कर ही रहे थे, ये पंजाबी पिज़्ज़ा लग रहा है, तो इसको बंदा मतलब बिना सब्जी के भी खा लेना तो पेट भर जाएगा, और टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा लगने वाला है। तो इसकी कटिंग करके देंगे पूरी, जैसे 4 पीस के आते हैं और काफ़ी बड़े बड़े पीस हैं ये। और एक प्लेटिंग की जाएगी इसकी। ये देख लो, ओ हो हो भाई छोले देख रहे हो कितने गाढ़े गाढ़े छोले हैं। उसके बाद में सेम अपना ये आ गए हैं नान, तो इसकी प्लेटिंग अच्छे से करके देंगे ये। और साथ में इनका जो रायता हो गया, प्याज हो गई, वो इसके साथ में आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिलने वाला ही है, तो इन्होंने बताया ही था। तो चलिए जल्दी से इस सबको अपने मंगा लेते हैं अपने टेबल पर, जो जो अपनों ने रेडी करवाया है। तो चलते हैं सीधा अपने टेबल की तरफ। तो भाइयों ये आ गया है अपना खाना, ये रही अपनी नान जो कि है अमृतसरी, ये रहा अपना पनीर टिक्का, ये रही अपनी अफगानी चाप, अफगानी चाप मलाई चाप जो भी आप बोल सकते हो। तो एक बार मैं आपको ट्राई करके दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हो भाई साहब क्या ही बाइट लग रही है। जल्दी से इसको खा के देखता हूँ। बहुत ही टेस्टी भाई साहब, पूरा घी का ही फ्लेवर है इसके अंदर। और अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ की मलाई चाप, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। मैं थोड़ी सी ट्राई कर भी चुका हूँ पहले ही, ये देख सकते हो। ओ भाई ये एक सैलेड है, इन्होंने मेयोनीज और कैबेज से साथ में करके बनाया है, बहुत ही तगड़ा लग रहा है। अगर आप क्लोजअप में देखो, एक बार ये खा के देखता हूँ। इसके साथ में तो भाई नेक्स्ट लेवल लग रहा है ये। तो ये दोनों चीज़ें पास हो चुकी हैं। और अब चलते हैं अपने यहाँ के पनीर टिक्के के ऊपर, जो कि बहुत फेमस है और इस पर ऑफर भी चलते रहते हैं। ये रहा पनीर टिक्का, ये रहा हमारा सॉस। ओहो भाई साहब, जूसी देख रहे हो कितना है, ठोक लगाते ही टूट जा रहा है। तो एक बार आप मेरी फीलिंग ऐसे नहीं समझ पा रहे होगे तो मैं आपको रेयर कैमरे से दिखाता हूँ। तो अब शायद तक वीडियो सही आ रही होगी, तो एक बार आपको मैं फिर से दिखा देता हूँ। भाई साहब ये देख रहे हो, इसको बोलते हैं अमृतसरी कुलचे, जो कि हनुमानगढ़ में भी मिल रहे हैं भाई। ये आ गए हमारे छोले, ये थोड़ा सा रायता, ये प्याज। ओहो भाई साहब, टेस्ट की तो क्या ही बात करूँ, मज़ा ही आ गया, मुंह में जाते ही एकदम घुल जा रहा है। अब आपको दिखाता हूँ मैं ये, वैसे तो मैंने आपको बता दिया है बट दोबारा दिखा देता हूँ। वर्थ it है। इन चीज़ों पर अगर आप पैसे लगा रहे हो ना भाई, वर्थ it होने वाले हैं। इनमें मतलब रेटिंग की बात करूँ, आपको प्राइस लिस्ट साथ में दिख रही होगी भाई, बहुत ही सही चीज़ है। और ऑफर वगैरह यहाँ चलते रहते हैं, तो इनके इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेना। तो एक बार मैं इसको निपटा देता हूँ, आप जो मेरी प्ले लिस्ट है चैनल की उसको निपटा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर।